देखिए आपका CRPC में 164 बाई बताया जा रहा था, यहाँ से आपका एक क्वेश्चन बनने का पूरा चांस रहता है और तमाम चीज़ें छोटी-छोटी बताई गई। एक क्वेश्चन जो कल टेस्ट में पूछा गया था आपका, वह अभी <laughs> नहीं बताया गया था, वह ये था, देखिए मैं बताया था आपका चेतावनी के बारे में कि मजिस्ट्रेट अभियुक्त को तीन चेतावनी देंगे। पहली चेतावनी ये देंगे कि अभियुक्त संस्वीकृति करने के लिए बाध्य नहीं है। दूसरी चेतावनी ये देंगे कि वह जो भी आपका संस्वीकृति करे स्वेच्छा से करे, कोई जोर जबरदस्ती नहीं है। तीसरी चेतावनी ये भी देंगे कि हो सकता है कि ये संस्वीकृति तुम्हारे खिलाफ आगे जांच या विचारण में साक्ष्य में प्रयोग की जाएगी, ये तीसरी चेतावनी हुई। और चौथा आपका लिखने का मेथड बताया गया था कि कन्फेशन कैसे लिखा जाएगा, तो उसके लिए आपका सेक्शन एक बताया गया था 281, 281 के तहत जो संस्वीकृति लिखी जाती है वह वृत्तांत में लिखी जाती है, न कि प्रश्न उत्तर के रूप में। और क्वेश्चन ये बना था टेस्ट में कल का कि निम्नलिखित में से कौन सही नहीं है, तो उसमें आपका ऑप्शन दिया गया था कि संस्कृति प्रश्न उत्तर के रूप में लिखी जाती हैं, ये सही नहीं है, क्योंकि सेक्शन 281 बताता है कि ये वृत्तांत में यानी कि कहानी के रूप में लिखी जाएगी। कहानी का मतलब ये हुआ कि जैसे जैसे अभियुक्त बोलता है वैसे वैसे ही हूबहू शब्दशः उसकी बातें क्या की जाएंगी, लिखी जाएंगी। ये नहीं कि प्रश्न उत्तर के रूप में नहीं, तो किस रूप में लिखा जाता है, वृत्तांत के रूप में, कहानी के रूप में। ये कहाँ बताया गया है, तो 281 में बताया गया है, 164 में नहीं। अगला देखा जाए आपका जो अगला क्वेश्चन आपका इसमें है, थोड़ा बहुत बचा था, उसके बाद अगला सेक्शन आपका पढ़ा जाएगा। देखिए थोड़ी बहुत बातें आपका 164 में अभी बची थी और वह आपका खंड 5 ए बचा था। देखिए यह जो खंड है ये बाद में जोड़ा गया और ये आपका 2013 में जोड़ा गया और कब से लागू हुआ, तो 3 फरवरी 2013 से लागू हुआ। किस केस के बाद जोड़ा गया, तो आपका जवाब रहेगा निर्भया कांड के बाद। किस समिति की सिफारिश पर जोड़ा गया, तो जस्टिस जे एस वर्मा।
2013 में किन किन कानूनों में संशोधन किया गया, एक बार ये क्वेश्चन आया है। दे दे एविडेंस, आईपीसी, सीआरपीसी, उपर्युक्त सभी, तो आप उपर्युक्त सभी मार्क पर आइएगा, यानी कि सभी में आपका क्या किया गया, संशोधन। इसमें मुख्य बातें हैं क्या, पहले ये देख लिया जाए। अगर दुराचार की शिकार महिला है तो ऐसी दशा में अगर वह बोलने में असमर्थ हैं या इत्यादि, मानसिक या शारीरिक रूप से, उसका बयान एक का दर्ज किया जाएगा और अगर वह नहीं आ सकती कोर्ट में तो उसका जो बयान है वह एग्जामिनेशन इन चीफ मान लिया जाएगा, यानी कि मुख्य परीक्षा मानी जाएगी। यानी कि आपका एक का बयान किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, एग्जामिनेशन इन चीफ में, मुख्य परीक्षा में। डायरेक्ट उसकी अब कौन सी परीक्षा हो सकेगी, प्रति परीक्षा अगर जिंदा है और नहीं असमर्थ हैं तो वो भी नहीं होगी, और मर गई तो ये जो स्टेटमेंट रिकॉर्ड मजिस्ट्रेट ने किया है ये कन्वर्ट हो जाएगा डीडी में, यानी कि डाइंग डिक्लेरेशन में। याद रखिएगा, सबसे उत्तम निर्भया कांड है। निर्भया ने मजिस्ट्रेट एक का स्टेटमेंट दर्ज कराया, उसके बाद उसकी डेथ हो गई। मुख्य आधार जो दंड का बना <clears throat> वह एक का बयान ही बना और वह मृत्युकालिक कथन माना गया। <clears throat> और मृत्युकालिक कथन कैसा साक्ष्य होता है, सारवान। इसी को आपका एविडेंस में थोड़ा हमें देखना है कि परीक्षाएँ कितने प्रकार की होती हैं, चार प्रकार की, चारों याद किए रहिएगा। पहला मुख्य परीक्षा एग्जामिनेशन इन चीफ, इसके बाद क्रॉस एग्जामिनेशन यानी कि प्रति परीक्षा, फिर आपका री एग्जामिनेशन पुनः परीक्षा, फर्दर क्रॉस एग्जामिनेशन अतिरिक्त प्रति परीक्षा। तो मुख्य पर परीक्षाओं की परिभाषा पूछा जाता है, किस सेक्शन में दिया है, 137 में, और क्रम किसमें है, 138 में। गलत ना हो। परीक्षाओं की परिभाषा किस धारा में एविडेंस के, 137, कई बार क्वेश्चन आया है। और सीरियल कब किसमें दिया गया है, क्रम यानी कि कौन पक्षकार कौन सी परीक्षा पहले होगी कौन बाद में होगी, इसका क्रम कहाँ दिया गया है, तो 138 में दिया है। तो आइए अब डायरेक्ट देखा जाए पाँच ए।
आईपीसी की धारा तीन सौ चौवन, यानी कि आपका लज्जा भंग करने के इरादे से किसी स्त्री पर हमला या आपराधिक बल का प्रयोग करना ताकि उसकी लज्जा भंग हो जाए। अब इसमें आपका निर्वस्त्र कर दिया जाता था स्त्री को, तब भी यही धारा लगती थी, यानी कि द्रौपदी कांड में भी यही धारा लगती थी। तो 2013 में चार धाराएँ पढ़ाई जाएँगी आगे, अब तो कल से आपका शुरू ही होगा मानव शरीर के विरुद्ध अपराध, तो उसमें चार धारा सेक्शन और पढ़ाया जाएगा, तीन सौ चौवन ए, तीन सौ चौवन बी, सी और डी, जो केवल अपराध पुरुष द्वारा किया जा सकता है, किसके प्रति? महिला के प्रति। इसमें आपका एक क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाता है मिलाने वाला, और चीर हरण का जो कांड होगा यानी कि द्रौपदी कांड भी इसी में आएगा। तो तीन सौ चौवन ए बी सी डी, इसके बाद दुराचार की धाराएँ हैं, फिर 509 सेक्शन है के अधीन दंडनीय मामलों में न्यायिक मजिस्ट्रेट उस व्यक्ति का जिसके विरुद्ध उपधारा पाँच में विहित रीत से ऐसा अपराध किया गया है, कथन जैसे ही अपराध का किया जाना पुलिस की जानकारी में लाया जाता है, अभिलिखित करेगा। यानी कि इसका मतलब ये हुआ कि दुराचार की शिकार महिला और कुछ अपराध और दिए गए हैं। अगर किसी महिला के प्रति अपराध किया गया है, जैसे ही एफ I R दर्ज होती है वैसे ही मजिस्ट्रेट के समक्ष उस महिला का बयान एक सौ चौंसठ का दर्ज कराना अनिवार्य है। ये वैकल्पिक नहीं है, करेगा, अभिलिखित क्या करेगा? करेगा आपका इसमें। परंतु यदि कथन करने वाला व्यक्ति अस्थायी या अस्थायी रूप से मानकी मानसिक या शारीरिक रूप से निःशक्त हैं तो मजिस्ट्रेट कथन अभिलिखित करने में किसी दुभाषीय या विशेष प्रबोधक की सहायता लेगा। जैसे निर्भया कांड में बोलने में असमर्थ थी, ज़्यादा इशारा ही कर रही थी, तो एक विशेष प्रबोधक रखा गया जो उसके इशारे को क्या करे, समझे। अब इसी को एविडेंस से जोड़िए तो यही सेम प्रावधान आपका एविडेंस में किया गया है, गवाह के लिए किया गया है, और सेक्शन 119 में कि जो व्यक्ति बोलने में क्या है असमर्थ, उसके लिए। अगला देखिए सेकंड, परंतु यह और कि यदि कथन करने वाला व्यक्ति अस्थायी या अस्थायी रूप से मानसिक या शारीरिक रूप से निःशक्त है तो किसी द्विभाषीय या विशेष प्रबोधक की सहायता से उस व्यक्ति द्वारा किए गए कथन की वीडियो फ़िल्म तैयार की जाएगी, यानी कि रिकॉर्ड होगा, कथन रिकॉर्ड किया जाएगा, वीडियो बनाया जाएगा। जैसे आप लोग किसी भी शादी में, त्यौहार में, बारात में जा रहे हैं तो क्या कर रहे हैं, वीडियो अपलोड कर रहे हैं। कई लोग कहे कि सर आप अपने क्लास का भी वीडियो अपलोड करिए, तो हुआ कि भाई वीडियो अपलोड नहीं होगा, आपका क्लास का न फोटो जाएगा, जिसको पढ़ना हो पढ़े, न पढ़ना हो न पढ़े। ये सब काम हमारे द्वारा लालीपाप नहीं दिया जा सकता, न आज तक दिया गया है न दिया जाएगा। और चाहे कोई पढ़े या क्या करे, गढ़े, गढ़े मतलब न पढ़े, गढ़े समझ रहे हैं कि नहीं? तो भाई प्रतापगढ़ वाले कहे जाते हैं आपका सौ पढ़ा न लिखा और एक प्रताप गढ़ा। तो भाई आपका जौनपुर वाले भी कहे जाते हैं कि जौनपुर का चाकू प्रसिद्ध है, यानी कि जौनपुर वाले तेज होते हैं, सावधान रहिए। अब प्रतापगढ़ वाले सौ पढ़े लिखों पर भारी पड़ेंगे, यानी कि नचा देंगे आपको। तो ये तमाम कहावतें हैं भाई, अब सही है कि गलत हमारे बस की बात नहीं है। कहावत को कहावत के रूप में लीजिए, अन्यथा न लीजिए, अन्यथा नहीं लेना है अदरवाइज। अगला देखिए, ऐसे किसी व्यक्ति के जो अस्थायी या अस्थायी रूप से मानसिक या शारीरिक रूप से अशक्त हैं, खंड क के अधीन जो अभिलिखित कथन है, एविडेंस की धारा एक सौ सैंतीस में आपका एक मुख्य परीक्षा समझा जाएगा और मुख्य परीक्षा अब न्यायालय में पीड़िता की नहीं होगी, डायरेक्ट अब क्या होगा, क्रॉस एग्जामिनेशन। अब मर गई तो वो भी नहीं होगा, अब वह डीडी में क्या हो जाएगा, कन्वर्ट। तो कब मुख्य परीक्षा से छूट दी जा सकती है, तो एक सौ चौंसठ का आपका पाँच पाँच आपका खंड पाँच ए में जो उपखंड बी है उसी में क्या है, मुख्य परीक्षा से क्या मिल गई, छूट। इसके बाद देखिए खंड छः देखिए, इस धारा के अधीन संस्कृति या कथन अभिलिखित करने वाला मजिस्ट्रेट अधिकारिता रखने वाले मजिस्ट्रेट को सौंप देगा, भेज देगा। तो पहला खंड से कोरिलेट करिएगा, कौन संस्कृति या कथन लिख सकता है, जो कोई न्यायिक मजिस्ट्रेट या महानगर मजिस्ट्रेट चाहे उस मामले में उसे जुरिडिक्शन हो या न हो, है तो ठीक है अपने पास रख लेगा, और अधिकारता नहीं है तो कन्फेशन या स्टेटमेंट रिकॉर्ड करके किसको भेज देगा, जुरिडिक्शन रखने वाले मजिस्ट्रेट को। अब आपका यहाँ से क्वेश्चन निश्चित बनता है भाई, अच्छे से इस धारा को तैयार करके जाइएगा, एक क्वेश्चन कहीं गया नहीं है।
आपका अगला देखा जाए एक सौ चौसठ ए से भी क्वेश्चन बनता है, बलात्कार के शिकार हुए व्यक्ति की शारीरिक परीक्षा, यानी कि दुराचार की शिकार महिला की शारीरिक परीक्षा, बस समय पूछा जाता है कि जिस समय अपराध की सूचना मिली उसके कितने घंटे के भीतर, समय जरूर याद रखिएगा भाई, वही याद करना है, 24 घंटे के भीतर। और ऐसी परीक्षा पुरुष डॉक्टर द्वारा कि महिला डॉक्टर द्वारा, महिला डॉक्टर द्वारा महिला की सहमत से कि सहमत के बिना की जाएगी, तो महिला की सहमत से। और अगर महिला पागल है या वयस्क है तो किसकी सहमत चाहिए, उसके गार्जियन, सहमत के बिना नहीं, याद रखिए। और सभी बातें डिटेल में आपका क्या की जाएगी, लिखी जाएगी। जैसे कि स्त्री का नाम, जिसने उसका लाया उस व्यक्ति का नाम, स्त्री की आयु, डीएनए टेस्ट के लिए स्त्री के शरीर से कौन सी सामग्री ली गई है, आपका जैसे बाल लिया गया कि कोई आपका ब्लड निकाला गया कि क्या निकाला गया, लिखा जाएगा। आपका बाल का भी खाल निकलता है, बाल से भी डीएनए क्या हो सकता है, एविडेंस में मैं बताया था। परिस्थिति जन साक्ष्य में धनंजय चटर्जी का केस, बाल के आधार पर क्या मिल गई, मृत्युदंड। एक और उदाहरण बताएंगे, पहले देख लिया जाए एक दो लाइन। स्त्री के शरीर पर कहाँ कहाँ चोट के निशान है, उसकी मानसिक दशा क्या है और अन्य ब्यौरे ब्यौरे और पूरी बातें डिटेल में मेडिकल रिपोर्ट लिखते समय, यानी कि आपका मेडिकल रिपोर्ट जब तैयार होगी तो पूरी बातें डिटेल में क्या की जाएंगी, लिखी जाएंगी। और भी बातें। अब यहाँ आपका जो क्वेश्चन एक हम बताते हैं, आपका निर्भया कांड का बताते हैं, जहाँ की आपका स्त्री के शरीर पर जो निशान थे नाखून के, दो अभियुक्त उसी के आधार पर चिन्हित किए गए। दो अभियुक्तों ने प्ली ऑफ एलिबाई का बचाव लिया, यानी कि एविडेंस की धारा ग्यारह का बचाव लिया कि हम घटना स्थल पर नहीं थे, तो स्त्री के शरीर पर जो नाखून के चिन्ह लगे थे वे चिन्ह और इनका डीएनए टेस्ट किया गया अभियुक्तों का, दोनों मैच कर गया, यानी कि मैच कर गया, यानी कि आप घटना स्थल पर क्या थे, मौजूद थे भाई, इसीलिए डीएनए टेस्ट कराया जाता है। मैच कर गया मतलब कि आप वहीं क्या थे, मौजूद थे। इसके बाद एक सौ पैंसठ पुलिस अधिकारी द्वारा तलाशी, आपका ये भी हल्का से पूछा जाता है कि पुलिस अधिकारी द्वारा दो प्रकार से तलाशी हो सकती है, एक वारंट पर और एक वारंट के बिना। तो आपका पुलिस अधिकारी द्वारा तलाशी के लिए एक सेक्शन 47 देखेंगे। अगर पुलिस को लगता है कि वारंट जारी कराने में बहुत देर हो जाएगी, तलाशी का कोई मतलब नहीं निकलेगा, तो वारंट के बिना पुलिस क्या कर सकेगी? तलाशी। भाई आपका 47 से जोड़कर पढ़ना इसको, एक 165 को, इसको कम चांस रहता है। आगे देखा जाए आपका तलाशी, इसके बाद आपका एक से भी कम चांस रहता है। अब दो धाराएँ आपको हमेशा पूछी जाती हैं, एक सौ छाछठ ए और एक सौ छाछठ बी। जो भी कारण हो आपका लगातार ये दोनों में से एक धारा 99% चांस रहता है कि आ जाएगी। देखिए आपका अब आपका दो तीन धाराएँ एक साथ पढ़ना है भाई। पहला तो एक सौ छाछठ ए, रट्टा मार कर जाइएगा, एक सौ छाछठ बी, वन एटी नाइन और एक सौ नब्बे, नहीं एक सौ अट्ठासी और एक सौ नवासी। भारत से बाहर अगर ज़्यादा पढ़ना हो तो आईपीसी की धारा तीन चार पढ़ सकते हैं, एविडेंस में भी आप पढ़ सकते हैं। एविडेंस आपका लेक्स फोरी है, ये भी आपका सुबह वाले पीरियड में बताया गया। लेक्स मतलब ला, फोरी मतलब फोरम, स्थान विशेष की विधि, स्थानीय विधि ना मार दीजिएगा, स्थान विशेष की विधि आपका एविडेंस है। और लेक्स लोसी भी अर्थ पूछा जाता है, लेक्स मतलब ला, लोसी मतलब लोकल, लोकल माने स्थानीय, तो लेक्स लोसी का अर्थ बताइए, तो स्थान विधि। और लेक्स फोरी का अर्थ पूछे तो स्थान विशेष की विधि, उसमें देखिएगा स्थान विशेष। तो पहले तीनों इसको समझिए। आपका आईपीसी की धारा तीन और चार उन दशाओं को बताती हैं जिन दशाओं में कोई व्यक्ति, चाहे भारत का नागरिक हो या विदेशी, भारत से बाहर अपराध किया है तो वह भारत में दंड का क्या होगा, भागी। इसको आपका कहते हैं एक्स्ट्रा टेरिटोरियल जुरिडिक्शन, यानी कि आपका क्षेत्रातीत, क्षेत्रातीत मतलब कि भारत की सीमा से क्या बाहर।
अगर भारत में उसके खिलाफ मुकदमा चल रहा है जो भारत के बाहर अपराध किया है, तो अब उसके विरुद्ध जो आरोप हैं उसको एविडेंस की प्रक्रिया के तहत साबित किया जाएगा, तो भारतीय साक्ष्य अधिनियम ही लागू होगा, विदेशी नहीं। क्योंकि भारतीय साक्ष्य अधिनियम कैसी विधि है? लेक्स फोरी। अब लेक्स फोरी समझ लीजिए हैं, यदि कोई घटना विदेश में हुई है तो भारत में उसे भारतीय साक्ष्य अधिनियम के प्रावधानों के तहत साबित किया जाएगा। इसी को हम क्या कहते हैं? लेक्स फोरी, न कि जहां घटना हुई है। आपका यही आपका लेक्स फोरी का मतलब ही हुआ। अब चार धाराएं आपका, एक धारा आपका क्वेश्चन बनने का चांस है, ये रट्टा मारकर जाना है एकदम। भारत से बाहर इन्वेस्टिगेशन कराना है तो एक सौ छाछठ ए क्या जारी किया जाएगा? लेटर ऑफ रिक्वेस्ट या अनुरोध पत्र। यही रट्टा मारिए, लेटर ऑफ। विदेश से भारत में अन्वेषण कराना है तो क्या जारी होगा वहां से? लेटर ऑफ रिक्वेस्ट न्यायालय जारी करेगा। भारत के न्यायालय जारी करेंगे लेटर ऑफ रिक्वेस्ट एक सौ छाछठ है। विदेश के न्यायालय की धारा में भारत के लिए जारी करेंगे एक सौ छाछठ भी। अगर भारत से बाहर अपराध हुआ है तो भारत के किस स्थान में जांच और विचारण किया जाएगा, इसका प्रावधान किस धारा में है? एक सौ अट्ठासी में, जहां वह अभियुक्त क्या हो पाया जाए। एक लाइन याद रखिएगा, दिल्ली में पा जाए तो दिल्ली में, बॉम्बे में पा लिया जाए तो कहाँ? बॉम्बे में। लेकिन किसकी पूर्व मंजूरी से ही जांच <coughs> या विचारण होगा? तो केंद्रीय सरकार। इतना याद रखिए, आगे तो हम डिटेल में बताएंगे ही। इसके बाद 189 भी पूछा गया है कि भारत से बाहर एविडेंस कलेक्ट करने के लिए 189 के तहत क्या इशू किया जाएगा? कमीशन माने आयोग हिंदी में। तो लेटर ऑफ रिक्वेस्ट इन दो धाराओं में, 189 में क्या? कमीशन। भाई रटे रहिए, अलग से आपका अंदर से नहीं पढ़ा जाता। अब आ जाइए आपका 167। 167 में एक क्वेश्चन यहाँ से भी सेट रहता है, इसमें आपका कोई माने कह सकते हैं दो राय नहीं है। पहले भूमिका देखिए और तब आपका एक क्वेश्चन आपका आएगा 167 से। यही आपका एक बड़ी धारा है और जो आपका थोड़ा टेक्निकल भी है, आधा कोर्ट कचहरी इसी धारा पर चल जाता है, ये भी है। यही लास्ट जो धारा है थोड़ा बड़ी है, इसके बाद तो छोटी छोटी धाराएं आएंगी और पाँच पाँच मिनट में दस दस मिनट में निपट जाएगी।
देखिए आपका इस धारा की भूमिका देखिए, जब भी इस सेक्शन को पढ़िए तो सबसे पहले आपका हम बता रहे हैं एक सौ तिहत्तर वन पढ़िएगा। इसके बाद आप पढ़िएगा फिफ्टी सेवन, इसके बाद आपका one sixty seven, one sixty seven में आपका जो जो समय दिया गया है, जो जो बातें बताई गई हैं, वे वे बातें पढ़नी है। पहले तो आपका पंद्रह दिन का नियम पढ़ना है, फिर सात दिन का नियम पढ़ना है, फिर साठ दिन का नियम पढ़ना है, फिर नब्बे दिन का। पहले समय पर आइए, यानी कि पंद्रह दिन, सात दिन, साठ दिन और नब्बे दिन, ये पहले निपटा लिया जाए, तब आपका और बातें बताई जाए। और जब भी सात दिन का पढ़िएगा तो एक पूछा गया है कार्यपालक मजिस्ट्रेट, पंद्रह दिन का पढ़िएगा तो न्यायिक मजिस्ट्रेट। एक जो महत्वपूर्ण आपकी बात देखनी है वह आपका पुलिस अभिरक्षा भी इसी में है और न्यायिक अभिरक्षा भी इसी में है, यानी कि पुलिस कस्टडी, जुडिशियल कस्टडी। उसके बाद एक और पूछा जाता है डिफॉल्ट बेल। डिफॉल्ट बेल का मतलब व्यतिक्रम के कारण आपका या चूक के कारण जमानत देना। तो अगला इसमें पढ़ना है व्यतिक्रम, माने डिफॉल्ट कर गया, व्यतिक्रम के कारण जमानत। इसके बाद आपका मेंस और प्री में भी क्वेश्चन आता है कि क्या मजिस्ट्रेट पुलिस इन्वेस्टिगेशन को रोक सकता है? सामान्यतः नहीं, क्योंकि पुलिस की विवेचना को रोकने का अधिकार केवल हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट को है, मजिस्ट्रेट को नहीं है, निचले मजिस्ट्रेटों को नहीं है। तो क्या इसका कोई अपवाद है जहाँ की मजिस्ट्रेट अन्वेषण को रोक सकता है? तो वही अपवाद आपका मेंस और इंटरव्यू में पूछा जाता है। वही अपवाद हम कहाँ बताएंगे? आपका 167, माने छः सात बातें एकदम गौर से पढ़ना है। पहले देखिए आपका शुरुआत किया जाए, आपका CRPC की धारा 150, 173 का क्लाज वन आई है, ये बताता है कि इस अध्याय के तहत जो इन्वेस्टिगेशन होगा, यानी कि साक्ष्य का जो एकत्रितकरण होगा, वह अनावश्यक विलंब के किया जाएगा, बिना डिले के। तो तुरंत एक सिद्धांत निकालिए कि स्पीडी इन्वेस्टिगेशन, त्वरित अन्वेषण, शीघ्र अन्वेषण या तेजी से अन्वेषण, स्पीडी इन्वेस्टिगेशन कहाँ दिया गया है? तो 173 के किस क्लाज में? वन।
पिछली बार आपका दो पूछा गया था तो वन ए पूछा गया था, वो भी बता दिया जाए। CRPC की धारा एक सौ तिहत्तर वन ए में आपका प्रावधान है कि अगर किसी शिशु के साथ दुराचार होता है तो उसका इन्वेस्टिगेशन दो माह के अंदर पूरा किया जाएगा, बाध्यकारी है। तो भाई समय पूछा गया था कितने माह के अंदर, पहले ये समय तीन माह था, अब संशोधन करके कितना कर दिया गया, दो माह। कब ये जोड़ा गया, क्या जोड़ा गया, क्यों जोड़ा गया, आगे बताया जाएगा, आपका उसमें अभी ना जाइए क्योंकि बहुत लंबा चल जाएगा। इसके बाद आप फिफ्टी सेवन आइए। फिफ्टी सेवन क्या बताती हैं सेक्शन, क्योंकि एक सौ सड़सठ में वही जुड़ी है। फिफ्टी सेवन ये बताती हैं कि जब पुलिस किसी व्यक्ति को वारंट के बिना गिरफ्तार करती है तो 24 घंटे के अंदर वह मजिस्ट्रेट के समक्ष उसे पेश करेगी। 24 घंटे जैसे हुआ या तो उसे छोड़े या न्याय निकटतम मजिस्ट्रेट के पास पेश करे। अब यही आपका समस्या है कि मजिस्ट्रेट में कौन सा मजिस्ट्रेट है, पहले किस मजिस्ट्रेट को खोजा जाए, जुडिशियल मजिस्ट्रेट को न्यायिक, यानी कि सामान्यतः किस मजिस्ट्रेट के यहाँ पेश किया जाएगा, न्यायिक मजिस्ट्रेट। न्यायिक मजिस्ट्रेट के यहाँ पेश किए जाने पर न्यायिक मजिस्ट्रेट क्या कर सकते हैं, तो या तो जमानत दे दें अभियुक्त को, या पुलिस रिमांड पर दे दें, या न्यायिक अभिरक्षा में। जब पुलिस अभिरक्षा में दिया जाएगा तो अभियुक्त थाने के कस्टडी में रहेगा, थानेदार के अंडर में। जब जुडिशियल कस्टडी दी जाएगी तो नैनी जेल में रहेगा, थानेदार के अंडर में नहीं। तो पहला पॉइंट आपको ये समझना है कि आपका पंद्रह दिन का नियम पहले समझना है कि अगर न्यायिक मजिस्ट्रेट के यहाँ अभियुक्त को पेश किया गया तो न्यायिक मजिस्ट्रेट गिरफ्तारी के प्रथम पंद्रह दिन के अंदर ही पुलिस अभिरक्षा में अभियुक्त को दे सकते हैं। ये क्वेश्चन याद रखिए। पहला क्वेश्चन ये बनता है कि न्यायिक मजिस्ट्रेट एक बार में अधिकतम कितने दिन तक के लिए अभियुक्त को अभिरक्षा में सौंप सकते हैं? पंद्रह दिन। एक बार में अधिकतम कितना दिन? पंद्रह दिन। रट कर जाइए।
दूसरा क्वेश्चन आपका बनता है कि एक बार में आपका मैंने कह सकते हैं कि जो प्रथम पंद्रह दिन होता है ये काफ़ी महत्वपूर्ण होता है। अगर पुलिस अपने अभिरक्षा में अभियुक्त को मांगना चाहती है तो प्रथम पंद्रह दिन के अंदर ही मांग ले, और जैसे ही प्रथम पंद्रह दिन बीता इसके बाद अभियुक्त को पुलिस अभिरक्षा में नहीं दिया जाएगा तो केवल कहाँ भेजा जाएगा? न्यायिक अभिरक्षा। यानी कि प्रथम पंद्रह दिन का जो मैटर है ये कन्वर्ट होता रहता है। जैसे दो दिन के लिए पुलिस को मजिस्ट्रेट ने दिया तो दो दिन के लिए नैनी जेल, फिर फिर पुलिस ने मांगा दो चार दिन के लिए दे दिया, फिर नैनी जेल, फिर मांगा फिर। लेकिन ये जो चूहा बिल्ली का खेल है ये कितने दिनों तक चलेगा? तो गिरफ्तारी के फर्स्ट कितने दिनों तक? पंद्रह। अगर पंद्रह दिन के बाद क्या पुलिस रिमांड पर अभियुक्त को दिया जाएगा? नहीं, केवल किस रिमांड पर वो जाएगा, किस अभिरक्षा में भेजा जाएगा उसे? न्यायिक। अब बढ़ाइए भाई, ये कौन मजिस्ट्रेट भेज रहा है? न्यायिक। अब यही कार्यपालक मजिस्ट्रेट भी समझा दिया जाए, तब आपका पंद्रह पंद्रह दिन आगे बढ़ाएँगे क्रम से। अगर कार्यपालक अगर न्यायिक मजिस्ट्रेट न मिल पाए, जुडिशियल मजिस्ट्रेट, तो आपका एक प्रावधान उन्नीस सौ अठहत्तर में ये किया गया संशोधन करके कि ऐसे कार्यपालक मजिस्ट्रेट यानी कि डीएम, एडीएम, एडीएम जो भी हो, कार्यपालक मजिस्ट्रेट के यहाँ भी अभियुक्त को पेश किया जा सकता है जिसे जुडिशियल पावर दी गई हो। भाई सभी के यहाँ नहीं, जिसे कौन सा पावर <laughs> दिया गया हो? न्यायिक। तो क्या कार्यपालक मजिस्ट्रेट के यहाँ अभियुक्त को पुलिस पेश कर सकते हैं कि नहीं? पेश कर सकते हैं। कब? जब न्यायिक मजिस्ट्रेट या जुडिशियल मजिस्ट्रेट अवेलेबल न हो। कार्यपालक मजिस्ट्रेट का पूछा गया है एक बार में अधिकतम कितने दिन तक अभिरक्षा में भेज सकता है? सात दिन। सात दिन के बाद उसे कोई पावर नहीं है, चाहे पुलिस अभिरक्षा में भेजे चाहे न्यायिक अभिरक्षा में, लेकिन अधिकतम कितने दिन तक के लिए? सात दिन। तो बताइए न्यायिक मजिस्ट्रेट एक बार में अधिकतम कितने दिन भेज सकता है अभिरक्षा में? पंद्रह। कार्यपालक मजिस्ट्रेट सात। पंद्रह दिन के बाद कौन, माने पंद्रह दिन के बाद न्यायिक मजिस्ट्रेट तो अभिरक्षा में भेज सकता है, लेकिन केवल किस अभिरक्षा में? पुलिस नहीं, किसमें केवल? न्यायिक। और कार्यपालक मजिस्ट्रेट को सात दिन के बाद कोई पावर नहीं है।
क्योंकि ये न्यायिक कार्य है तो न्यायिक मजिस्ट्रेट करे, वो तो अपवादिक में आ गया कि भाई बारह बजे रात में चौबीस घंटा बीतने वाला है, तो भाई कार्यपालक मजिस्ट्रेट राज्य सरकार का आदमी है, चौबीसों घंटा उपलब्ध है। न्यायिक मजिस्ट्रेट के यहाँ दो बजे जाइए तो डांट टपट कर क्या करेगा, भगा न दे, समस्या आने लगी। अब ये जो पंद्रह पंद्रह दिन बढ़ रहा है कि भाई जेल में रहेगा, तो आखिर ये कितने समय तक जेल में इसे रखा जाए, अब ये समस्या गंभीर है। तो पंद्रह पंद्रह दिन बढ़ाया जाएगा और देखिए कितने समय तक इसे जेल में रखा जाएगा। भाई अभी आपका बेयर एक्ट आज नहीं शुरू हो पाएगा, पहले भूमिका देखिए, मेन भूमिका में ही हमें लगता है कि नब्बे परसेंट क्वेश्चन आ जाना चाहिए। तो पंद्रह दिन बढ़ाया, फिर अभियुक्त आया, फिर पंद्रह दिन, फिर पंद्रह दिन। अब अगर अपराध, फिर एक बार देखिए, अगर जिस अपराध में अभियुक्त को गिरफ्तार किया गया है, अगर उस अपराध के लिए अधिकतम दंड दस वर्ष से कम है, सतर्क रहिए, बिहार में ही पूछा गया था इस बार, दस वर्ष से कम है तो जो ये पंद्रह पंद्रह दिन की अवधि बढ़ाई जा रहे हैं न्यायिक अभिरक्षा के लिए, अगर कितना दिन हो गया, साठ दिन। और पुलिस ने अगर इस साठ दिनों में विवेचना या अन्वेषण पूरा नहीं किया, यानी कि मजिस्ट्रेट को अन्वेषण की रिपोर्ट नहीं भेजी, तो इस आधार पर अभियुक्त जमानत का हकदार हो जाएगा, वह साधिकार जमानत पा लेगा और इसी को डिफॉल्ट बेल कहते हैं, व्यतिक्रम के कारण जमानत। यानी कि जब पुलिस साठ दिन के अंदर आरोप पत्र दायर नहीं करती, पुलिस रिपोर्ट नहीं भेजती, अभियुक्त अगर उस दौरान जेल में है तो साधिकार वह जमानत पाने का क्या है, हकदार। इसी को हम क्या कहेंगे, डिफॉल्ट बेल। लेकिन अगर किसी अपराध में जो दंड है वह दस वर्ष तक है या दस वर्ष से अधिक, दस वर्ष तक का महत्वपूर्ण है, दस वर्ष तक का भी <clears throat> या दस वर्ष से अधिक का कारावास या आजीवन कारावास है या मृत्युदंड है। यही पॉइंट आपको पकड़ना है, गलती होती है। अगर एकोरेट दस वर्ष का है तो कितना दिन का नियम लागू होगा, साठ दिन की नब्बे दिन, तो नब्बे दिन, और दस साल से कम है तो साठ।
अगर अपराध का दंड 10 साल या 10 साल से अधिक है तो ये 60 दिन नहीं बल्कि कितना दिन मिलेगा पुलिस को? 90। अगर 90 दिन माने तीन माह में पुलिस इन्वेस्टिगेशन पूरा नहीं कर पाती और इस दौरान अभियुक्त कहाँ है, आपका न्यायिक अभिरक्षा में है, जेल में, तो वह जमानत पाने का क्या होगा? हकदार। इसको हम कैसा बेल कहते हैं? डिफॉल्ट। अब अपने आप जमानत पा जाएगा कि मांगना पड़ेगा? मांगना पड़ेगा। तो जो अभियुक्त का अधिवक्ता है वह एक एक दिन गिनता रहता है। जैसे इक्यानवा दिन हुआ, नाइन्टी वनवें दिन पुलिस ने रिपोर्ट नहीं भेजी, अन्वेषण पूरा नहीं किया, तुरंत एप्लीकेशन देकर क्या कर देगा? जमानत साधिकार मिल जाती है। यानी कि जैसे ही पुलिस सुस्त पड़ी, अपराधी जेल से क्या होते हैं? यहाँ भी खेल खेला जाता है। और क्या? धन धन धन, यानी कि दरोगा जी को धन दीजिए कि हजूर चार दिन और क्या करिए, जैसे इतना, जैसे अस्सी दिन सही वैसे आपका सौ दिन सही। अगर जैसे ही नब्बे दिन पार आप कर देंगे तो इक्यानवा दिन हमारे वकील साहब से बात हो गई है, एप्लीकेशन देकर क्या ले लेंगे? जमानत। और अब बताइए इक्यानवे दिन जमानत मिल गई और बानवे दिन चार्जशीट दायर हुई, तो क्या इस आधार पर जमानत अब निरस्त होगी कि चार्जशीट दायर हुई? नहीं। हाँ, शर्तों का उल्लंघन किया वो अलग बात है, लेकिन चार्जशीट बाद में दायर करने पर जमानत निरस्त नहीं होगी। अब ये समस्या है, मान लीजिए पुलिस ने, अगला आपका इसी पर बढ़ना है, मान लीजिए पुलिस ने चार्जशीट भेज दी साठ या नब्बे दिन के अंदर, फिर अभियुक्त को पंद्रह पंद्रह दिन के लिए कहाँ भेजा जा रहा है? जेल। माने देखिए आपका एक और पॉइंट इसमें है कि अगर पुलिस कस्टडी में देना है तो अभियुक्त को सशरीर कोर्ट में पेश किया जाएगा, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग काम नहीं करेगी। और अगर पंद्रह पंद्रह दिन के लिए केवल क्या किया जा रहा है जुडिशियल कस्टडी में, तो सशरीर नहीं पेश करना है, वहाँ कैमरा लगा है, यहाँ कैमरा, वहाँ अभियुक्त को खड़ा किया गया दिखाई दे रहा है, और यहाँ से आपका मजिस्ट्रेट ने क्या किया, लिख दिया, जेल से आने की आवश्यकता नहीं है। अब पंद्रह दिन पंद्रह दिन हमेशा क्या होगा, बढ़ता रहेगा। अब समस्या आई कि बेचारा कितने दिन जेल में रहेगा, पंद्रह पंद्रह दिन। तो इसके लिए एक धारा स्पेशल बनाई गई, क्योंकि ये देखा गया आपका रुदल शाह के केस में ये देखा गया कि कम दंड से दंडनीय अपराध थे और पंद्रह पंद्रह दिन रहते रहते कई साल रह गया, यानी कि दो साल सजा मिल सकती है, पाँच साल रह गया क्योंकि जमानत ही नहीं हो पाई। तो आपका इसके लिए एक सेक्शन CRPC में नया जोड़ा गया है, पूछा गया था जेस में 436 ए।
आप निकाल लीजिए एक बार, एक दो मिनट और पढ़ा जाए भाई आपका 436 ए पढ़ कर आइएगा घर से, तब कल पढ़ाया जाएगा। एक सेक्शन मैं और कोरिलेट कर रहा हूँ, कौन सा? तो 436 ए पढ़ कर आइएगा, सही है ना? देखिए तो एक बार देखिए, अगर कोई अपराध आपका आजीवन कारावास या कारावास से दंडनीय है और आधा अवधि बिना जमानत के वह व्यतीत कर चुका जेल में, तो सामान्यतः जमानत दे दी जाएगी आधी अवधि। जैसे घर में चोरी किया सात साल, साढ़े तीन साल बिना जमानत के क्या हुआ, रह गया। लेकिन अब किसी भी हाल में जो अधिकतम दंड है उससे अधिक उसे रखा तो अधिकतम कितना है इस उदाहरण में, सात साल। अब आजीवन कारावास का आधा करना है, क्योंकि आधा मैं बता रहा हूँ, तो तुरंत आईपीसी की धारा कौन कोरिलेट करेंगे, 57। आजीवन कारावास की गणना अगर दंड भिन्नों में करना है तो वह कितने वर्ष के तुल्य माना जाएगा, 20, और 10 वर्ष रह गया तो छोड़ा जाएगा, आपका सामान्य नियम। लेकिन ये नियम मृत्युदंड के मामलों में लागू, यानी कि जिस अपराध में कैसी सजा है, <coughs> फांसी की सजा है, उसमें 436 ए काम करेगी कि नहीं? नहीं। तो कल आपका बताया जाएगा। ये 167 आपका शुरू कर देंगे, सामान्य बातें दो चार लाइन कल बता के और, और आपका बेयर एक्ट शुरू किया जाए, उसी में दो चार बातें और बताई जाएंगी। पढ़कर एक बार आइए भाई, थोड़ा कठिन है 167।